हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast study and experiment पर। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं interview question and answer on conveyor belt. Conveyor belt से रिलेटेड कुछ selected interview question and answer इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। अगर आप एक Mechanical Fitter हैं या फिर मैकेनिकल इंजीनियर हैं और अगर आप इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं किसी भी इंडस्ट्री में, तो ये टॉपिक जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इस टॉपिक से काफ़ी सारे क्वेश्चंस हमेशा पूछे जाते हैं, बार बार पूछे जाते हैं। Conveyor belt से रिलेटेड और भी बहुत सारे वीडियोस मेरे चैनल पर अपलोडेड हैं, आपको लगभग हर एक टॉपिक पर वीडियोस मिल जाएंगे। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैंने अपने पहले के जो interview question and answers on conveyor belt के part one, part two, part three थे, इन तीनों को मैंने कंबाइन कर दिया है। बहुत सारे सब्सक्राइबर्स का ये रिक्वेस्ट था कि सर एक लॉन्ग वीडियो दीजिए जिसमें हम सब कुछ कवर कर पाएँ, तो ये वीडियो उन्हीं के लिए है। I hope आप लोगों को पसंद आएगी। सबसे पहला क्वेश्चन है, what is conveyor belt? Conveyor belt क्या होता है? तो देखिए, a conveyor belt is a material handling system designed to move supplies material and components using an efficient and effortless process that saves on time, energy and cost. यानी कि Conveyor Belt जो है वो एक मटेरियल हैंडलिंग इक्विपमेंट है जिसका काम है किसी भी मटेरियल को या फिर ऑब्जेक्ट्स को एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट करने करना, वो भी काफ़ी इफिशियंटली और एफर्टलेसली, और वो भी टाइम पर, कम टाइम पर, कम एनर्जी और कम कॉस्ट लगाते हुए। तो ये होता है आपका Conveyor Belt का काम। लगभग हर इंडस्ट्रीज में Conveyor Belt का इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which type of gear box is mostly used with conveyor belts? यानी कि Conveyorbelts में किस टाइप के गियर बॉक्स का इस्तेमाल ज़्यादातर किया जाता है? तो इसका आंसर है single stage worm and wheel type gear box का इस्तेमाल Conveyorbelts में सबसे ज़्यादा किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, what do you mean by hold back mechanism and explain its application? यानी कि होल्ड बैक मैकेनिज्म क्या होता है और उसका एप्लीकेशन आपको बताना है। तो फ्रेंड्स देखिए, होल्ड बैक मैकेनिज्म क्या होता है, वो एक खास तरह का मैकेनिज्म होता है जो कि किसी भी इक्विपमेंट को सिर्फ एक ही डायरेक्शन में मूवमेंट होने के लिए अलाउ करता है, जबकि उसको रिवर्स डायरेक्शन की मूवमेंट की कंडीशन में वो उसे तुरंत स्टॉप कर देता है, यानी कि होल्ड कर देता है। अगर वो इक्विपमेंट बैकवर्ड डायरेक्शन में मूव करेगा, जिस डायरेक्शन में उसे मूव करना है उसके अगेंस्ट, तो वो उसे स्टॉप कर देगा। अब समझ लेते हैं इसका एप्लीकेशन। देखिए, जितने भी Conveyorbelts होते हैं, जो इंक्लाइंड Conveyorbelts होते हैं, उनमें reverse hold back gear box का इस्तेमाल किया जाता है। उसमें लॉकिंग मैकेनिज्म रहता है जिसे कि होल्ड बैक मैकेनिज्म कहा जाता है। वो क्या करता है, Conveyor belt की गियर बॉक्स को सिर्फ फॉरवर्ड डायरेक्शन में ही मूव होने देता है, जबकि रिवर्स डायरेक्शन में वो उसे लॉक करके रख देता है, है ना। यानी कि उल्टा आप उस, उसे नहीं घुमा सकते, सिर्फ एक ही डायरेक्शन में घूमेगा उसका हेड पुल्ली। तो ऐसा क्यों किया जाता है? देखिए, जो इंक्लाइंड Conveyor belts हैं उसमें मटेरियल रहते हैं काफ़ी दूर तक। अगर सडनली किसी कारण से अगर Conveyor belt ट्रिप हो जाता है, पावर चले जाती है या फिर मोटर की वजह से ट्रिप हो जाता है, तो Conveyor belt पे जितने भी मटेरियल है उस मटेरियल की वेट की वजह से वो रिवर्स डायरेक्शन में Conveyor belt जो है वो मूव कर सकता है और सारे मटेरियल जो है वहाँ से स्पिलेज हो सकते हैं। तो इस प्रोसेस को, इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए रिवर्स होल्ड बैक मैकेनिज्म का इस्तेमाल किया जाता है और reverse hold back gear box का ही इस्तेमाल इंक्लाइंड Conveyor belts में किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, what do you mean by lagging and why it is required. यानी कि लैगिंग से आपका क्या मतलब है, है ना, क्या समझते हैं आप और इसकी क्यों जरूरत पड़ती है। तो देखिए, लैगिंग क्या होता है, rubber belt conveyor, conveyor belt के पुलीज, जो हेड पुली हो गया, टेल पुली हो गया, मोस्टली हेड पुली में लैगिंग प्रोवाइड की जाती है, यानी कि रबर का ही एक लेयर उसके ऊपर प्रोवाइड किया जाता है, उस उसे कहा जाता है लैगिंग। और उस पर काफ़ी सारे ग्रिप्स बने होते हैं, ग्रूव्स बनी होती है, जैसे कि हमारे बाइक के टायर में ग्रूव बना होता है फ्रिक्शन के लिए, वैसे ही लैगिंग रबर्स में भी ग्रूव्स कटे होते हैं ताकि वो फ्रिक्शन को बढ़ा सके। पहला पर्पस हो गया फ्रिक्शन बढ़ाने के लिए बेल्ट और पुल्ली के बीच में, ताकि बेल्ट जो है वो स्लिप ना हो और पुल्ली बेल्ट को पकड़ करके अच्छे से चले। और ये पुल्ली के शेल को डैमेज होने से भी बचाता है, वियर होने से भी बचाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which grade conveyor belt is recommended for conveying heavy, sharp, highly abrasive materials like metallic ores, granite, limestone, coal, blast furnace slag and clinker etcetera. यानी कि इस क्वेश्चन में आपसे ये पूछा गया है कि कौन से ग्रेड के Belt Conveyor का इस्तेमाल किया जाता है हाईली एब्रेसिव मटेरियल, यानी कि जो बहुत ज़्यादा शार्प मटेरियल होते हैं, जो काफ़ी एब्रेसिव होते हैं, हार्ड मटेरियल्स होते हैं, है ना, रफ एंड टफ जो मटेरियल है उसे अगर आपको कन्वे करना है, शिफ्ट करना है, तो कौन से ग्रेड के Conveyor belt का इस्तेमाल किया जाता है। तो इसका आंसर है M twenty four. M twenty four grades के Conveyor belt का इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, what do you mean by H R conveyor belt, यानी कि एच आर Conveyor belt से आप क्या समझते हैं। तो देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको ये बता देता हूँ, एच आर का फुल फॉर्म होता है हीट रेजिस्टेंट Conveyor belt, यानी कि ये स्पेशल तरह के Conveyor belt होते हैं जो कि हीट रेजिस्टेंट होते हैं। आप इसमें हॉट मटेरियल को भी एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट कर सकते हैं, कन्वे कर सकते हैं।
और इसे शॉर्ट में एच आर Conveyor Belt कहा जाता है। H means heat, R means resistant. Next question है जो कि एक प्रैक्टिकल क्वेश्चन है, size of return and carrying idler for 500 M M width belt, है ना, यानी कि 500 एम एम चौड़ा जो Conveyor Belt है उसमें कैरिंग आइडलर और रिटर्न आइडलर का आपको साइज बताना है। तो देखिए रिटर्न आइडलर का साइज होगा, उसका लेंथ होगा 600 एम एम, है ना, जबकि कैरिंग आइडलर का लेंथ होगा 200 एम एम और इसका डायमीटर जो है वो वेरी कर सकता है, 110 एम एम का भी हो सकता है और दूसरा डायमीटर का भी हो सकता है, लेकिन लेंथ इसका जो है वो फिक्स होगा।
है what is the minimum length of take up system. तो जो आपका वी जी टी यू यानी कि vertical gravity take up unit लगता है, है ना, तो वो टेकअप का मिनिमम लेंथ कितना होना चाहिए ये आपसे पूछा जा रहा है। तो इसका आंसर है 1.5% ऑफ conveyor length centre to centre, यानी कि 1.5% रहेगा कन्वेयर का जितना भी लेंथ है सेंटर टू सेंटर, यानी हेड पुली से लेकर टेल पुली तक जितना लेंथ है उसका डेढ़ परसेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन इसी से रिलेटेड है, उसमें डायरेक्ट हम कैलकुलेशन आपको बता देंगे। तो क्वेश्चन है a belt conveyor of length 200 metre need to install VGTU system, यानी कि vertical gravity take up unit system, calculate the minimum length of take up. तो मिनिमम लेंथ ऑफ टेकअप आपको निकालना है। तो इसका सॉल्यूशन जैसे कि हमने पहले क्वेश्चन में डिस्कस किया था, 1.5% of length of conveyor centre to centre. तो 200 मीटर जो है ये सेंटर डिस्टेंस है कन्वेयर का, तो 200 का डेढ़ परसेंट निकाल लेंगे, 200 मल्टीप्लाई बाय 1.5 अपॉन 100, तो यहाँ पे आ गया 3 मीटर। तो 3 मीटर जो है वो मिनिमम आपका टेकअप का लेंथ होगा, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका what do you mean by transition distance in conveyor belt. तो देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। देखिए ट्रांजिशन डिस्टेंस क्या होता है, Conveyor Belt के हेड पुली या फिर टेल पुली के सेंटर से लेकर के first full troughed carrying idler frame, है ना। कभी भी Conveyor Belt के हेड पुली और टेल पुली के पास में जो स्टार्टिंग के कैरिंग आइडलर फ्रेम्स होते हैं वो कम ट्रफिंग एंगल के होते हैं, ताकि उनके आइडलर्स पे लोड ना पड़े ज़्यादा और बेल्ट पर भी ज़्यादा लोड ना पड़े, है ना। उसके बाद धीरे से आपका फुल ट्रफिंग एंगल वाला फ्रेम आता है, यानी कि कुछ दूरी पर होता है वो। तो पहला full troughing angle carrying idler frame से लेकर हेड पुली या फिर टेल पुली का जो सेंटर डिस्टेंस है उस डिस्टेंस को ट्रांजिशन डिस्टेंस कहा जाता है। आप इमेज में डायरेक्टली समझ सकते हैं, यहाँ पर आपको क्लियर समझ आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका what are the reasons for operating Z S S. तो इसका आंसर है, इसके दो रीज़न होते हैं जेड एस एस के ऑपरेट होने के। पहला कंडीशन हो गया बेल्ट कट और दूसरा हो गया आपका belt slip on head pulley.
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका what are the various grades of belt, है ना। Conveyor belt के डिफरेंट क्या-क्या ग्रेड्स होते हैं वो आपको बताना है। तो इसका आंसर हो गया, पहला एम ग्रेड का होता है, दूसरा एन ग्रेड का भी Conveyor belt होता है, तीसरा बी जिसे कि जी भी कहा जाता है, जी ग्रेड कहा जाता है, वो भी होता है, चौथा हो गया एच आर एस और पांचवा हो गया आपका H R E. Next question है आपका what do you mean by transoms in belt conveyor, यानी कि Belt Conveyor में ट्रांसॉम से आप क्या समझते हैं। तो transoms are the brackets on which idler are fitted to locate them properly. तो ट्रांसॉम्स जो है मोस्टली कैरिंग आइडलर के जो फ्रेम्स होते हैं जिसमें आइडलर्स लगता है उन फ्रेम्स को ही ट्रांसॉम्स कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है वो भी ट्रांसॉम से ही रिलेटेड है, what are different types of transoms in belt conveyor. तो इसका आंसर है पहला कैरिंग आइडलर ट्रांसॉम, दूसरा हो गया return idler transom, self aligning carrying transform, self aligning return transform और लास्ट हो गया आपका garland idler transom. Next question है आपका what is the percentage of belt tension adjustment in normal running condition, है ना। तो आपको ये बताना है कि जो परसेंटेज है बेल्ट टेंशन का नॉर्मल रनिंग कंडीशन में वो कितना होना चाहिए। तो इसका आंसर है it is 0.8 to 1.2% of total length, यानी कि 0.8 से लेकर 1.2% टोटल लेंथ के। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका which is the largest and smallest pulley in a conveyor belt, यानी आपको ये बताना है कि आपके Conveyor belt में जो सबसे बड़ा पुल्ली है और सबसे छोटा पुल्ली है वो कौन सा है। तो इसका आंसर है largest is head pulley, head pulley का डायमीटर सबसे ज़्यादा होता है, and smallest is snub pulley. तो फ्रेंड्स ये वीडियो थी हमारी interview question and answer of conveyor belt part 3। इससे पहले के जो दो पार्ट है वो बहुत ही बेहतरीन है, उसमें बहुत ही अच्छे अच्छे सेलेक्टेड क्वेश्चंस है, उसमें आप उसको भी अच्छे से देख लें और प्रिपरेशन कर लें अगर कहीं भी इंटरव्यू के लिए आप जा रहे हैं तो। Conveyor belt जो है वो मटेरियल हैंडलिंग इक्विपमेंट है जिसका इस्तेमाल हर एक प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज़ में किया जाता है, चाहे वो सीमेंट इंडस्ट्रीज़ हो, चाहे वो पावर प्लांट्स हो, चाहे वो स्पंज आयरन डिवीज़न हो। तो ये सारे क्वेश्चंस जो है आपको अच्छे से आने चाहिए, आप इंटरव्यू के लिए इन्हें प्रिपेयर कर लीजिए। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर 1% भी ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करके ही जाइएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। पुल्ली।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका what is function of take up pulley in conveyor belt, यानी कि Conveyor belt में टेकअप पुल्ली का इस्तेमाल क्यों किया जाता है, उसका क्या-क्या फंक्शन है। तो देखिए सबसे पहली बात, टेकअप पुल्ली का इस्तेमाल लॉन्ग Conveyor belt में होता है, है ना, जिसका लेंथ ज़्यादा होता है ऐसे Conveyor belt में होता है। तो पहला फंक्शन जो होता है टेकअप पुल्ली का वो ये है कि Conveyor belt में प्रॉपर टेंशन मेंटेन करके रखना, है ना।
अगर टेकअप पुल्ली नहीं रहेगा तो जो नीचे साइड का बेल्ट रहेगा कन्वेयर का, लोअर साइड का, वो क्या है, झूल जाएगा, जिसकी वजह से बेल्ट जो है उसमें टेंशन कम हो जाएगा और वो पुल्लीज के अराउंड स्लिप कर सकता है और प्रॉपर आपका Conveyor belt जो है वो प्रॉपर फंक्शनिंग नहीं करेगा। तो सबसे पहला फंक्शन हो गया कि Conveyor belt में टेंशन मेंटेन रखना। दूसरा फंक्शन हो गया है कि रिजर्व में कुछ लेंथ बेल्ट को अपने साथ रखता है ताकि अगर Conveyor belt पर कहीं पर भी वियर टीयर हो गया है तो आप टेकअप को थोड़ा सा ऊपर लिफ्ट करके उसे फिर से उस पोर्शन को काट करके निकाल सकते हैं और रीजॉइन कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, name types of take up unit used in a conveyor belt system. यानी कि Conveyor belt में कितने टाइप के टेकअप यूनिट का इस्तेमाल किया जाता है, खाली आपको नाम बताना है। तो इसका आंसर है, सबसे पहला हो गया स्क्रू टेकअप यूनिट, ठीक है, दूसरा हो गया VGTU, जिसका फुल फॉर्म है vertical gravity take up unit, और तीसरा हो, हो गया HGTU, यानी कि horizontal gravity take up unit, है ना। तो ये तीन टाइप के टेकअप यूनिट का इस्तेमाल Conveyor belts में किया जाता है अकॉर्डिंग टू द रिक्वायरमेंट्स. इसके ऊपर अलग से एक डिटेल वीडियो मैंने बता, बनाई है इन तीनों के ऊपर, आप चाहें तो मेरे चैनल के प्लेलिस्ट पर जा करके उसे भी देख सकते हैं। अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। What is the maximum inclination angle for smooth conveyor belt? यानी कि स्मूथ Conveyor belt के लिए जो मैक्सिमम इंक्लिनेशन एंगल होता है वो कितना होता है आपको बताना है। तो the maximum inclination of a smooth conveyor belt ranges from 15 degree to 22 degree and it depends up on the type of material. यानी कि जो Conveyor belt का मैक्सिमम इंक्लिनेशन होता है वो 15 डिग्री से लेकर 22 डिग्री तक होता है और वो डिपेंड करता है टाइप ऑफ मटेरियल पर। मोस्टली इंडस्ट्रीज में जितने भी Conveyor belt होते हैं वो 15 से 17 डिग्री तक ही रखे जाते हैं ताकि किसी भी मटेरियल को उसमें आसानी से कन्वे किया जा सके। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, what do you mean by troughing angle? यानी आपको ये बताना है कि आप ट्रफिंग एंगल से क्या समझते हैं। तो देखिए इसका आंसर ये है, जो Conveyor belt में कैरिंग आइडलर्स का इस्तेमाल किया जाता है ना, तो वो एक फ्रेम में फिक्स रहते हैं, कैरिंग आइडलर फ्रेम में। तो आपने देखा होगा सेंटर का आइडलर तो फिक्स होता है, है ना, पूरा हॉरिजॉन्टल में रहता है ना, लेकिन जो साइड साइड के जो आइडलर्स होते हैं वो एक डिग्री पर इंक्लाइंड होते हैं, है ना, जिसकी वजह से Conveyor belt को ट्रफ शेप मिलता है और ज़्यादा मटेरियल उसमें आता है, अच्छे से मटेरियल कन्वे होता है, मटेरियल नीचे गिरता भी नहीं है। तो जो ये कैरिंग आइडलर साइड साइड के जो कैरिंग आइडलर्स जो डिग्री में होते हैं, उसे ही ट्रफिंग एंगल कहा जाता है। जितने एंगल पर होते हैं ट्रफिंग एंगल कहा जाता है। वो ट्रफिंग एंगल की वैल्यू वेरी करती है 10 डिग्री से लेकर के 40 डिग्री तक, है ना। कहीं पर 10 डिग्री का यूज़ किया जाता है किसी Conveyor belt पे फ्रेम में, 30 डिग्री का, 20, 25 डिग्री का, कहीं कहीं पर 40 डिग्री तक के भी ट्रफिंग एंगल आइडलर फ्रेम्स का इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, what is impact idler and why it is used. तो आपको ये बताना है कि इम्पैक्ट आइडलर क्या होता है और किस लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो देखिए, इम्पैक्ट आइडलर जो है वो बहुत ही सिंपल है। क्या होता है, नॉर्मल कैरिंग आइडलर्स जो होता है वो पूरा मेटल का होता है, है ना। लेकिन इम्पैक्ट कैरिंग आइडलर में क्या होता है, उसके शेल के ऊपर में रबर की एक लेवर, लेयर जो है वो प्रोवाइड की जाती है, यानी कि रबर का लेयर रहता है कैरिंग आइडलर्स के ऊपर में, जिसे कि इम्पैक्ट कैरिंग आइडलर कहा जाता है। अब इसकी ज़रूरत क्यों पड़ती है, तो देखिए, जहां कहीं भी Conveyor belt पर मटेरियल रिसीव होता है ना, किसी हाइट से मटेरियल जो है वो Conveyor belt पर गिरता है, तो उस पोजीशन में अगर इम्पैक्ट आइडलर नहीं है तो क्या होगा, मटेरियल जब स्ट्राइक करेगा तो वहां पर वियर कर सकता है बेल्ट को, वियर और टीयर हो सकता है, बेल्ट पे लोड पड़ेगा, शॉक पड़ेगा। तो इस टाइप के कैरिंग आइडलर्स को अगर नीचे में लगा दिया जाता है जहां पर उस पर रबर्स के लेयर लगे हुए हैं, तो क्या होता है, वो उस शॉक को एब्जॉर्ब कर लेता है और बेल्ट को सेव करता है वियर और टीयर होने से। इस तरह से आपका Conveyor belt का लाइफ जो है वो भी बढ़ जाता है। तो ऐसे जगह पर जहां पर मटेरियल हाइट से Conveyor belt पे गिर रहा है, रिसीविंग चूट के पास में कुछ दूरी तक इम्पैक्ट आइडलर्स को इंस्टॉल किया जाता है। अब आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। What do you mean by chevron conveyor belt, यानी कि आपको ये बताना है कि चेवरॉन Conveyor belt से आप क्या समझते हैं या फिर क्या होता है चेवरॉन Conveyor belt. तो देखिए, चेवरॉन Conveyor belt क्या होता है, वो सिंपल Conveyor belt की तरह ही होता है, लेकिन उसमें क्या होता है, ऊपर में ग्रिप बना रहता है, ऊपर में ग्रिप्स बने रहते हैं, रबर के लेयर बने रहते हैं अलग-अलग शेप्स में, जिसकी वजह से क्या होता है, मटेरियल को आप कन्वे कर सकते हैं, ज़्यादा डिग्री तक आपका Conveyor belt को इंक्लाइन कर सकते हैं, है ना, अगर चेवरॉन Conveyor belt आप यूज़ कर रहे हैं तो, क्योंकि उसमें बीच-बीच में ग्रिप्स हैं, रिब्स लगे रहते हैं रबर्स के, जिसकी वजह से मटेरियल जो है वो उस पर रुक जाता है और ज़्यादा डिग्री तक आप Conveyor belt को डिज़ाइन कर सकते हैं। तो ये हो गया आपका चेवरॉन Conveyor belt. मोस्टली जैसे कि पैलेट्स हो गए, इस टाइप के मटेरियल जो जिनका चांसेस रहता है कि वो स्लोप में वापस रिवर्स ढुल सकते हैं, गिर सकते हैं। इस टाइप के मटेरियल्स के लिए ज़्यादातर चेवरॉन Conveyor Belt का ही इस्तेमाल किया जाता है।
कि Conveyor Belt में कितने पुल्ली होते हैं? पुल्ली यानी कि वो पुल्लीज जिनके अराउंड बेल्ट घूमता है। पुल्ली जो है वो Conveyor Belt का आधार होती है। तो एक डायग्राम के थ्रू मैं आपको दिखाना चाहूंगा। Conveyor Belt में छह पुल्लीज होती हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं वन नंबर पे जो है ये हेड पुल्ली है, उसके नीचे छोटा सा है वो स्नब पुल्ली है, और यहाँ पे ये दो जो लगे हुए हैं वो नंबर थ्री में वो टेकअप के बैंड पुली हैं, वो बैंड पुली है और उसके नीचे जो है वो टेकअप पुली है, और सबसे लास्ट में जो टेल एंड पर है उसे टेल पुली कहा जाता है। हेड पुली पे मोटर फिट होता है और हेड पुली को पावर दिया जाता है जिससे कन्वेयर घूमता है। छोटे Conveyor Belt पे बैंड पुली और टेकअप पुली नहीं होता, लंबे Conveyor Belt पे इन तीनों पुलिस का भी रहना जरूरी है। तो चलिए सेकंड क्वेश्चन बात करते हैं, Conveyor Belt में स्नब पुल्ली का क्या काम है। आप देख सकते हैं ये हमारा हेड पुल्ली है और ये उसके नीचे में जो है वो स्नब पुल्ली है। स्नब पुल्ली का क्या काम है? तो देखिए दोस्तों, स्नब पुल्ली का काम होता है Conveyor Belt का हेड पुल्ली से आर्क ऑफ कॉन्टैक्ट बढ़ाना। आर्क ऑफ कॉन्टैक्ट का मतलब होता है एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट, यानी कि Conveyor Belt जो है वो हेड पुली में अच्छे से उसकी ग्रिपिंग ज्यादा हो, उसका कांटेक्ट ज्यादा हो और वो वहां से स्लिप ना करे। मैं आपको एक डायग्राम के थ्रू दिखाऊंगा कि आखिर arc of contact snub pulley कैसे बढ़ाता है। नीचे में जो घूम रहा है ये स्नब पुल्ली आप देख सकते हैं। स्नब पुल्ली का साइज जो है वो हेड पुल्ली के साइज से काफी छोटा होता है, जबकि हेड पुल्ली काफी बड़ी होती है। पीछे आप देख सकते हैं मोटर से कनेक्टेड गियर बॉक्स है और गियर बॉक्स का आउटपुट जो कनेक्टेड है हेड पुल्ली को घुमा रहा है। ये देखिए, अब हम यहाँ पर दो डायग्राम देख रहे हैं, ये हेड पुल्ली है बिना स्नब पुल्ली के और नीचे में स्नब पुल्ली के साथ है। ये बिना स्नब पुल्ली वाला हेड पुल्ली है। देखिए आप इसमें कॉन्टेक्ट एंगल 180 डिग्री है मात्र, बेल्ट यानी कि 180 डिग्री तक टच हो रहा है। स्नब पुल्ली लगाने से बेल्ट का जो कॉन्टेक्ट एंगल है वो इतना बढ़ जा रहा है, यानी थीटा डिग्री बढ़ जा रहा है, तो 180 प्लस थीटा यानी कि कॉन्टेक्ट उसका ज्यादा हो जा रहा है। क्वेश्चन है कि Conveyor Belt में प्लाई का मतलब क्या होता है। तो Belt Conveyor में प्लाई का मतलब होता है, आप देख सकते हैं यहाँ पर व्हाइट व्हाइट ये काटा हुआ बेल्ट है, उसका क्रॉस सेक्शन देख रहे हैं यहाँ पे, उसमें चार व्हाइट व्हाइट लकीर दिख रही थी, जैसे कि यहाँ पे तीन है। ये एक्चुअल में Conveyor Belt के रबर के बीच में नायलॉन की जाली बिछी रहती है, उसके ऊपर जो है अच्छे से ये जो रबर्स के पार्ट हैं वो चिपके हुए रहते हैं, जिसकी वजह से बेल्ट को स्ट्रेंथ मिलता है और इसे ही प्लाई कहते हैं। यहाँ पे चार प्लाई का बेल्ट है ये, अगर ये इसकी संख्या अगर तीन हो तो तीन प्लाई का Conveyor Belt कहा जाता है।
मोस्टली इंडस्ट्रीज में थ्री प्लाई और फोर प्लाई के Conveyor Belt यूज होते हैं और सबसे ऊपर वाला जो प्लाई है उसके ऊपर का जो रबर का थिकनेस है वो सबसे ज्यादा होता है और उसके बाद सबसे नीचे वाले का थिकनेस ज्यादा होता है रबर का। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पहुंचते हैं, Conveyor Belt में कौन-कौन से सेफ्टी इक्विपमेंट यूज करते हैं। तो Conveyor Belt में तीन सबसे इंपॉर्टेंट सेफ्टी इक्विपमेंट हैं। सबसे पहला है Conveyor Belt स्वे स्विच। जी हाँ, conveyor belt sway switch conveyor belt के जस्ट बाजू में लगा होता है और अगर Conveyor Belt स्वे होता है यानी कि अपने मिड पोजीशन से अगर हटता है तो ये स्विच Conveyor Belt को स्टॉप कर देता है, जिससे कि Conveyor Belt को किसी भी तरह की हानि से बचाया जा सकता है। नेक्स्ट सेफ्टी इक्विपमेंट है आपका, वो है पुल कॉर्ड। पुल कॉर्ड एक इमरजेंसी स्विच है जिसे प्रोवाइड किया जाता है ताकि इमरजेंसी में उसे खींच करके बंद किया जा सके। पुल कॉर्ड में दोनों साइड में यहाँ पर जो रिंग दिख रहा है उसमें केबल बंधा जाता है। केबल बांध करके हर 10 से 15 मीटर की दूरी पर Conveyor Belt के लेंथ में दोनों साइड में पुल कॉर्ड लगाया जाता है और इसकी केबल को खींच देने से कहीं से भी Conveyor Belt रुक जाता है। इमरजेंसी कंडीशन में इसका यूज किया जाता है फील्ड से। नेक्स्ट इक्विपमेंट है आपका जेड एस एस। जी हाँ, जीरो स्पीड स्विच। ये भी Conveyor Belt का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सेफ्टी इक्विपमेंट है। अगर Conveyor Belt के, अ, स्पीड में कुछ भी वेरिएशन आता है तो ये Conveyor Belt को स्टॉप कर देता है और इसमें जो वेरिएशन की टाइम है वो सेट की जा सकती है।
तो फ्रेंड्स ये थे कुछ सेलेक्टेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ये इसका पार्ट टू था, इससे पहले एक और पार्ट हमने कर चुके हैं, है ना, किए हैं, वो भी आप चैनल पर जा कर के देख सकते हैं या फिर एंड स्क्रीन पर मैं उसका डिस्क्रिप्शन आपको दे दूंगा। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर एक परसेंट भी ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।